बिहार के नालंदा जिला मुख्याले बिहार शरीफ सराय थाना छेतर इस्तेद छोटी पहाड़ी में बीते 15 जन्वरी को जहरीली शराब से 12 लोगों की मौत हो गई थी जिसके बाद से नालंदा जिला प्रशासन लगातार एक्सन मोड में दिख रही वहीं बीते दिनों नालंदा एस्पी अशोक कुमान मिश्रा के आदेश पर छोटी पहाड़ी छेतर में सदर टी एस्पी डॉक्टर शिंबली निनामी के नेतरुत में ड्रोन के द्वारा शराब माफियों और शराबियों पर अंकुस लगाने के लिए ड्रोन ओप्रेशन क्या कर रही है साथी साथ लोगों को जागरू करने का भी काम कर रही है ताकि नालंदा से शराब और शराब माफियों का नामों निशान मिटा सके तस्वीरों के माध्यम से देखिए किस प्रकार से ड्रोन के माध्यम से जो है शराब और शराब माफियों की पहचान की जा रही है सिटी एसपी भी मौझूद है इतन ही नहीं बिहार के नालंदा ही नहीं बिहार के तमामों छेत्रों जिनमें एसपी डीएसपी को शक है कि इस छेत्र में शराब धंदे बाजी हो रही है गलत शराब बनाये जा रहे हैं उसको लेकर के जिला प्रशासन अपने अपने छेतर की जिला प्रशासन अलर्ट मोड पे दिख रहे हैं वो ड्रोन के माध्यम से शराब भठीयों को दोष्ट करने में लगे हुए हैं बीते ही दिनों मुख्यमंते नितिश कुमार ने शराब बंदी कानून को और सकती से लागू करने के लिए मद्द निशेद विभाग के अपर निदेशक को सक्त नर्देश दिये हैं कि किसी भी हाल में शराब और शराबियों को सराब माफियाओं को पकड़ के उनके बन रहे गलत शराब भटियों पर जाकर के ध्वश्ट करने का सक्त निर्देश दिया है बरहाल ये नालंदा के तस्वीर है देखिए नालंदा में किस प्रकार से ड्रोन की मदद ली जा रही है शराब माफियाओं को पकड़ने के लिए ऐसे ही खबरों के लिए जुड़े रिये नि हम आपके खोज़रा चल गए उधर आगया पीछे हैं आप लोग पीछें चाहड़ गया है इस चोटी पहाड़ी के वकान नास्थानों पर जैसा कि आप देख रहे हैं ड्रोन के माधियम से हम लोग जो शराब की बरामदगी खोजवीन और जो शराब के कारववारी है उस प लगातार छेत्र में लगातार हमट श्राब के दृत पुलीस अधिक्शक महुदय के जिसान इर्देशन में हम लोग छपंवारी बरामदगी गिरफकारी की करवाई कर रहे हैं इसी कड़ी में साहãyता से हम लोग शराब की बरामदगी के का